मेरे घर में छोटी सी बालकनी है और जिसमें ज़्यादा धूप आती नहीं है और मुझे ज़्यादा कुछ प्लांट या गार्डनिंग का कुछ नॉलेज नहीं था। तो मैंने सोचा कि मेरे गार्डन में मैं कुछ ऐसा प्लांट लगाऊँ जो कि मतलब ज़्यादा उसको धूप की भी ज़रूरत ना हो और मेरे गैलरी में, बालकनी में ग्रीनरी भी ऐड हो जाए। तो छोटा सा एक मेरा मनी प्लांट था तो उससे ही मैंने बारिश में कटिंग लगाई थी। तो उसी कटिंग से इतने सारे मनी प्लांट के पॉट रेडी हो गए जो कि अच्छे से ग्रो कर गए। पहले मुझे कुछ नॉलेज नहीं था, मैंने ऐसे ही वीडियो देख के ही ये मनी प्लांट की कटिंग लगाई थी, लेकिन अच्छे से वो वर्क कर दिया और अच्छे से वो सरवाइव कर गए। तो इसे ही मैं हर हफ्ते एक बार ऐसे हैंगिंग प्लांट में मैं इसे लगा के रखी हूँ। तो इसे मैं सभी को एक साथ नीचे उतार लेती हूँ और अच्छे से मनी प्लांट को सभी में पानी डालती हूँ। वैसे तो पानी स्प्रे करती हूँ हर एक दूसरे दिन से, लेकिन हफ्ते में एक दिन इस तरह से जब मनी प्लांट को नीचे उतार के उसे अच्छे से हर एक लीफ को पानी से मैं उसे धोती हूँ, मतलब नहलाती हूँ और उसमें जो सूखे पत्ते हो जाते हैं, येलो पड़ जाते हैं, उसे इस तरह से तोड़ देती हूँ। तो काफ़ी अच्छा मतलब ऐसे मैं फील कर रही हूँ कि जब से मैंने मनी प्लांट लगाया है तो काफ़ी अच्छे से ग्रो इसलिए कर रहा है क्योंकि मनी प्लांट को जितना अच्छे से केयर करते हैं उतने अच्छे से वो ग्रो करते हैं। उसे अच्छे से जैसे हम नहाते हैं तो हमें फ्रेशनेस आती है, हमें ताजगी लगती है, उसी तरह से मैंने फ़ील किया है कि जब मनी प्लांट को मैं अच्छे से एक एक पत्ते पे पानी डालती हूँ तो वो भी बहुत अच्छे से खुश हो जाते हैं और वो हरे भरे रहते हैं। और ऐसे करने से मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। हफ्ते में एक दिन मैं आधा घंटा इन मनी plants के साथ देती हूँ तो काफ़ी अच्छा मुझे भी लगता है और इन पत्तों को भी देख के लगता है कि वो भी नहा धोने के बाद बहुत अच्छे से खुश हो जाते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही टेस्टी सी एक सब्ज़ी शेयर करूँगी जि, जिसे आप बहुत ही झटपट बना सकते हैं। और घर में जब कोई भी सब्ज़ी ना हो तो इस सब्ज़ी को आप बना सकते हैं, सभी को बहुत अच्छा लगेगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें थोड़ा सा दो चम्मच के करीब तेल डाल रही हूँ। सबसे पहले हम एक मसाला रेडी करेंगे और इसी से सब्ज़ी हमारी बहुत झटपट बन जाएगी। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। उसी के साथ यहाँ पे आठ दस लहसुन की कलियाँ ले ली हैं।
अदरक ले लिया है, उसे इस तरह से टुकड़े में काट लिया है और पाँच छः हरी मिर्च ले ली है। ये भी आप आपके पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। सभी को एक साथ इस कढ़ाई में तेल जो हमने थोड़ा सा डाला है उसमें डाल के इसे अच्छे से हमें भूनना है। हाई फ्लेम पे ही प्याज को और सभी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे और इसे एकदम प्याज को क्रिस्पी बनाना है। तो इस तरह से हाई फ्लेम पे ही इसे झटपट भूनेंगे। तो दो से तीन मिनट के बाद ही देखिए प्याज इस तरह से भून जाता है। बहुत अच्छी तरह से इसे इस तरह से लाल जैसा करना है, तभी हमारे मसालों में एक अलग सा फ्लेवर और टेस्ट आता है। इस तरह से प्याज भून जाने के बाद अब इसमें मैं दो चम्मच के करीब ये जो ड्राई कोकोनट पाउडर आता है उसे डाल रही हूँ। आपके पास अगर गो, नारियल का गोला हो तो आप उसे भी डाल सकते हैं कद्दूकस करके। मैं यहाँ पे ये सूखे नारियल का बुरादा डाल रही हूँ और इसे भी डाल के दो मिनट प्याज के साथ इसे भी एकदम डार्क ब्राउन कलर में भून लेंगे। और नारियल के पाउडर को लास्ट में डालना है जब प्याज अच्छी तरह से भून जाए, नहीं तो अगर स्टार्टिंग में ही डाल देंगे तो नारियल जल्दी से जल जाएगा और हमारे मसाले का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए नारियल का पाउडर और प्याज दोनों भून चुका है, एकदम क्रिस्पी हो चुका है। अब फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद यहाँ पे देखिए मैंने मिक्सी जार में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से पीस लेंगे, बारीक एकदम पेस्ट बना लेंगे। फिर से मैंने गैस पे वही कढ़ाई चढ़ा दी है, उसे धोया नहीं है क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत ऑयल लगा हुआ है। उसमें दो बड़े चम्मच मैंने तेल फिर से डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद अब जो हमने पेस्ट बना के रखा है उसे इसमें डाल देंगे और तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसी के साथ और थोड़े गरम मसाले मतलब ड्राई मसाला पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और साथ ही एक चम्मच तीखा मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ और डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल पाउडर डाल रही हूँ, जिससे कि हमारे सब्जी में बहुत अच्छा कलर आएगा। साथ ही एक छोटा चम्मच ये गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ और साथ में मेन जो इस सब्जी की मेन मसाले का इंग्रेडिएंट होता है वो होता है ये कांदा लहसुन मसाला। मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाता है। इसे मैं दो चम्मच डाल रही हूँ और दोनों सभी चीज़ों को, मसालों को पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को यहाँ पे अभी लो टू मीडियम कर देंगे और अच्छे से अब मसालों को हमें कुक करना है। तो थोड़ा बहुत जो मिक्सी जार में मसाला लगा था तो उसे मैं इस तरह से पानी से उसे अच्छे से वॉश करके उसे भी इसमें ऐड कर दे रही हूँ और ढक के अब मसालों को अच्छे से कुक करेंगे जब तक इसमें से तेल ना छूटने लगे।
छः से सात मिनट हो गया है मसालों को कुक करते हुए। बीच-बीच में मसालों को मैंने अच्छे से चला दिया था, उसे मिक्स कर दिया था। अब देखिए यहाँ पे मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं। जब मसाला अच्छे से पक जाता है तो इस तरह से उसका थोड़ा कलर चेंज हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमने प्याज और प्याज, कांदा और लहसुन का जो मसाला होता है उसे डाला है। तो इस तरह से मसाला पक जाने के बाद फिर इसमें हम पानी जो डालेंगे, ग्रेवी बनाएंगे, वो गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने से कोई भी ग्रेवी का कलर चेंज नहीं होता है, बहुत अच्छा सा कलर आता है। तो इसलिए यहाँ पे मैंने गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ और पानी भी उतना ही डालेंगे जितना आपको ज़रूरत हो। तो इस तरह से पानी डाल के अच्छे से मसालों के साथ उसे मिक्स कर लेंगे और लास्ट में फिर इसमें मैं टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दे रही हूँ और इसे डाल के अच्छे से अब ढक के फिर से कुक करेंगे कि पानी का कच्चापन निकल जाए और अच्छे से मसाले कुक हो जाएं, उबल जाए। तो यहाँ पे देखिए अब इसमें उबाल आने लगा है और अच्छे से ये कुक भी हो गया है मसाला हमारा। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा हमारे ग्रेवी में कलर आ चुका है। तो इस तरह से मसाला और ग्रेवी रेडी हो जाने के बाद अब इसमें मैं लास्ट में डाल रही हूँ इस तरह से जो मोटा वाला सेव आता है उसे इसमें डाल रही हूँ। हम आज बना रहे हैं Shev Bhaji, बहुत ही टेस्टी सा और झटपट सा ये Shev Bhaji बन जाता है। और जब इस तरह से हमारी ग्रेवी अच्छे से पक जाए तो इसमें आप आपके पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा सेव, ये जो सेव आता है इसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी इसमें सेव डाल रही हूँ और इसे डाल के तुरंत ही हमें फ्लेम बंद कर देना है। और जो ग्रेवी का गर्माहट है उससे ही सेव इसमें अच्छे से मतलब नरम पड़ जाता है। बहुत ज़्यादा इसे डालने के बाद हमें उबालना नहीं है, तो नहीं तो वो ग्रेवी में पूरा मैश हो जाएगा, गल जाएगा। तो इस तरह से इसे डाल के ढक देंगे और इसे अब सर्व करेंगे गर्मा गर्म रोटी के साथ। बहुत ही टेस्टी सा ये सब्जी बन जाता है। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करना, आपके घर में सभी को बहुत अच्छा लगेगा। जब आपके घर में कोई भी सब्जी ना हो और इस तरह से ये सेव पड़ा हो, तीखा वाला मोटा वाला सेव, तो आप ये सब्जी झटपट बना सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस कर देना कि मेरी आने वाली न्यू वीडियो के अपडेट्स आप तक मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Bye bye.